हेलो इव्रीवन स्वागत है आप सभी का आज के नए वीडियो में आज के इस वीडियो में हम बनारस रेलवे इस्टेशन जिसका की पूर्वनाम मडवा डी इस्टेशन था उसके बारे में जानेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हुए बनारस रेलवे इस्टेशन वराणसी का एक टर्मिनल इस्टेशन है वराणसी जक्सन पर भारी भीर के कारण रेलवे ने एक उच्च सुविदा वाले टर्मिनल के रूप में विक्सित किया यह रेलवे इस्टेशन पूरी तरह से बदल दिया गया है जैसा कि आप देख सकते हैं यह रेलवे इस्टेशन किसी हवाई जहाच अड़े के टर्मिनल की तरह दिखाई देता है रेल मंत्री प्यूस गोयल ने एक ट्विट में इस्टेशन का वीडियो साजा किया था और उसमें लिखा वराणसी का बनारत इस्टेशन यात्रियों को अपनी स्वच्छता, संदरी करण और विश्वश्त्रिय सुविधाओं के लिए एक नए अनभव प्रतान करेगा यह इस्टेशन जो कासिक प्राचीन गोरों को कुनर जीवित करता है देश के सबसे खुबसूरत इस्टेशनों में से एक होने जा रहा है इस्टेशन में एक विशाल प्रती छाले छेत्र, सर्कुलेटिंग एरिया, बुकिंग और अच्छन कार्याले, कैफेट एरिया, फूड कोर्टिंग, वेटिंग रूम और बहुत कुछ है इस्टेशन में एसी लाउँज, गैर एसी रीटायरिंग रूम और डामेट्री भी है इस्टेशन, परिशर की वास्तू कला कास्छी की आस्था को दिखाती है इस्टेशन के परिशर में फवहारे और बैठने की जगा सामील है बनारास रेल्वे स्टेशन से निकलने वाली पैसेंजर ट्रेने निमने हैं उमीद है कि ये वीडियो आपके पसंद रहा हुआ पुआ है कि ये वीडियो आपके पसंद रहा हुआ है